हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, आज हमारे पास एक एलजी का प्यूरीफाई है और इसको हम आज रिपेयर करेंगे। जो इसमें प्रॉब्लम है आपको बतला देते हैं। पहले ये आधे घंटा में जो वाटर टैंक है भरने में समय लगता था, उसके बाद में जब से ये ख़राब हुआ है उसके बाद में वाटर टैंक भरने में एक घंटा डेढ़ घंटा समय ले लेता है। उसके बाद में क्या होता है कि बैक साइड से पानी लीकेज होता है। तो काफ़ी दिन से ये बंद पड़ा हुआ था आरओ, तो आज हम इसको आज ओपन करेंगे, रिपेयर करेंगे, देखेंगे इसमें प्रॉब्लम कहाँ से है। तो सबसे पहले रिपेयर करने के लिए बैक साइड में देखेंगे जितने सारे स्क्रूप है सारे स्क्रूप को ओपन करना होता है। तो उसके बाद में हम अंदर में देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए सारे स्क्रूप को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले ऊपर का कैबिनेट हटा लेंगे, उसके बाद में बैक साइड का कैबिनेट को ओपन करेंगे। इसमें लॉक रहता है, स्क्रूप ओपन करने के बाद में लॉक रहता है, लॉक को हटाना पड़ता है। तो दोस्तों अंदर में देख रहे हैं आपको पीला पीला कलर का ये दिख रहा है। तो क्या हुआ है कि बूस्टर मोटर जो है, बूस्टर मोटर से लीकेज होकर पानी ये बाहर की तरफ निकलता है, तो इसका ये असर है। और इसी के वजह से पानी पहले आधा घंटा में भरता था, अब जब से बिगड़ा हुआ है, ख़राब हुआ है, उसके बाद में एक घंटा डेढ़ घंटा समय ले लेता था। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे, खोलेंगे कि प्रॉब्लम आखिर कहाँ से है, कैसे ठीक होगा। तो इस मोटर को निकालने के लिए इसमें सारे स्क्रू को ओपन करना होगा। इस उसके बाद में ये बूस्टर मोटर को हम बाहर निकाल पाएंगे। यहाँ इस आगे वाला भी कैबिनेट को निकालना होगा। देख रहे हैं जितने सारे स्क्रूप है सारे स्क्रूप को ओपन करेंगे, उसके बाद में हम बूस्टर मोटर को निकाल पाएंगे। तो चलिए दोस्तों सारे स्क्रूप को हम ओपन करते जाएंगे। और यहाँ देख रहे हैं इसमें फिल्टर लगा हुआ है और आगे इस कैबिनेट को ओपन करने के लिए इसमें भी स्क्रूप दिया हुआ है। इस स्क्रूप को ओपन करेंगे, उसके बाद में आगे का ये जो कैबिनेट है इसको निकाल पाएंगे। तो चलिए इस कैबिनेट को हम बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद में इसमें देखेंगे कि वो वायर है, इस वायर को निकाल लेंगे, जो कि ये पानी के लिए इंडिकेट करता है कि इस टैंक में पानी कितना है। और चलिए यहाँ तक हो गया। और उसके बाद में ऊपर टैंक खोलने के लिए दोनों साइड में दो दो स्क्रू दिया है। इस मोटर को उसके बाद में हम बाहर निकाल पाएंगे। टैंक को ओपन करने के बाद में उसके बाद में बूस्टर मोटर को हम बाहर निकालेंगे। चलिए सबसे पहले ये दोनों साइड में दो दो स्क्रू दिया है तो दोनों स्क्रू को ओपन कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ नल के पास दो दोनों साइड में स्क्रू है। उसके बाद में दोनों स्क्रू ओपन करेंगे तो टैंक ऊपर की तरफ उठा पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो पाइप लगा हुआ है, जो जो पाइप टैंक से जुड़ा हुआ है तो इस पाइप को हम निकाल लेंगे और उसके बाद में टैंक को क्या करेंगे कि ऊपर की तरफ हम उठा पाएंगे। तो यहाँ लॉक रहता है, लॉक को हटा लेना है और इसको दबाकर क्या करना है, इसको दबाकर इस पाइप को बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। ज़्यादा पाइप नहीं निकलना है, जो टैंक से जुड़ा हो वही पाइप को निकालना है। तो इसको भी हम निकालेंगे इसलिए कि इसमें लगा हुआ है। तो चलिए इस पाइप को भी इसको पुश करके निकाल लेते हैं। ध्यान देना है कि कौन सा पाइप है वाटर टैंक से जुड़ा है और कौन सा पाइप जो मेन बूस्टर मोटर से जुड़ा है। बूस्टर मोटर से जो पाइप का कनेक्शन है वो निकाल देना है और वाटर टैंक वाला जो कनेक्शन है उसको निकाल देना है। तो यहाँ पर मोटर का स्क्रू ओपन करने के लिए, ओपन करने से पहले क्या करेंगे कि यहाँ पर 24 वोल्ट सप्लाई के लिए यहाँ पीसीबी बोर्ड लगा हुआ है। तो पीसीबी बोर्ड को ओपन करने के लिए इसमें स्क्रू है, स्क्रू को ओपन करेंगे तो अंदर में पीसीबी बोर्ड का कनेक्शन होगा। यहाँ पर देख रहे हैं वाटर टैंक का कनेक्शन है इसी में और 24 वोल्ट सप्लाई के लिए है। तो जो लीड निकालना है केवल वही लीड निकाले, बाकी लीड जो है उसी में छोड़ दे। तो यहाँ पर चलिए मैंने वाटर टैंक का लीड निकाल लेते हैं और ये बूस्टर मोटर का। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह से आसानी से निकाल लेना है। इस पर पीसीबी पर लिखा भी रहता है, यदि आप कोई भी लीड निकाल देते हैं तो पीसीबी पर लिखा रहता है, उसके अनुसार आप लगा लेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैंने मोटर को बाहर निकाल दिया। उसके बाद में इसको भी पुश करके इस पंप को बाहर निकाल लेंगे, अच्छी तरह से ये निकल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मोटर को बाहर निकाल दिए। उसके बाद में इस मोटर को एक बार चेक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर 24 वोल्ट का एडाप्टर है और रेड कलर में प्लस वाला और ब्लैक कलर वाला में माइनस वाला लगाकर चेक कर लेते हैं। तो अभी क्या है कि मोटर अभी डेड की स्थिति में है, चालू नहीं हो रहा है। दूसरा का जो है इसका हेड कटा हुआ है। तो दोस्तों अब क्या करना है कि यहाँ पर इस मोटर को हम ओपन करके चेक कर लेते हैं। तो बैक साइड में जो बोल्ट लगा हुआ है पूरा मोटर ओपन करने के लिए है और आगे में जो है हेड है, हेड को हम ओपन करेंगे। ओपन करके देखते हैं कि कहाँ से इसमें प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों, इसमें ये बाहर दिशा में जो स्क्रूप लगा हुआ है सारी स्क्रूप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में हम अंदर में देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम हुआ है। तो चलिए यहाँ पर इसको, इस हब को निकाल दिए। उसके बाद में देख रहे हैं इसमें चलिए इसको भी हम निकाल दिए। ये जो होता है कम ख़राब होता है ज़्यादातर। ये जो सील लगा हुआ है, ये सील कहीं ना कहीं कटने की वजह से क्या होता है, पानी लीक हो जाता है। तो ये जो है यदि आपको मार्केट में मिल जाता है तो अच्छा है, नहीं मिलता है तो क्या करना होगा कि पूरा का पूरा मोटर ही चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए तीन स्क्रूप लगा हुआ है इसमें, तीन स्क्रूप को हम ओपन करके देख लेते हैं कि ये जो वाटर सील है कहाँ से इसमें कटा हुआ है, कहाँ से पानी लीकेज हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं। देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर कटा हुआ दिख रहा है, देख रहे हैं, और, और कहीं भी हो सकता है। तो ये जो मोटर है, ये जो जनरल मोटर होता है वो जैसा काम नहीं करता है। ये जो है प्रेशर पर काम करता है। इसके वजह से जो ज़्यादा क्या होता है कि वाटर सील कट जाता है। यदि आपको मार्केट में पूरा हेड मिल जाता है तो आप हेड चेंज कर सकते हैं, कम पैसे में बन जाएगा। और नहीं तो ये जो सील है आपको मार्केट में मिल जाता है तो पचास सौ रुपये के आसपास में ये आपको मिल जाएगा। लेकिन हमको क्या है कि पार्टी वाला सामने बैठे हैं, बोल रहे हैं कि नया मोटर ही डाल दो। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम नया मोटर डालेंगे। मोटर डालने से पहले आपको क्या करना है कि देख लेना है दोनों साइड का ये मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कनेक्ट, वाटर कनेक्टर। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं मोटर अभी बिल्कुल सही है।
प्रेशर जो है काम कर रहा है। आपको मोटर लगाने से पहले देख लेना है चौबीस वोल्ट का होना चाहिए और इस पर भी चौबीस वोल्ट है। और दूसरा चीज़ होता है कि जीपीडी, जो जीपीडी होता है पचहत्तर सौ यही आता है, तो सौ भी लगा सकते हैं, पचहत्तर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों नया वाला मोटर में क्या करेंगे कि जो कनेक्टर है, कनेक्टर थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए इस पर थोड़ा सा हम टेप लगाकर इस कनेक्टर को इसमें कस लेंगे दोनों साइड में। अच्छी तरह से कस लेना है कि इसमें से पानी लीकेज ना हो। इसी तरह से दोनों साइड में भी हम इस पर टेप लपेट कर और इस कनेक्टर को अच्छी तरह से कस लेंगे। तो चलिए मैंने दोनों साइड का कनेक्टर को कस लिया है। अब इसको क्या करेंगे कि मोटर को अंदर कैबिनेट में फिट करेंगे। मोटर कैबिनेट में फिट नहीं हो रहा है, जो स्क्रू कसने वाला जो साइज है थोड़ा अल्टर है, तो क्या करेंगे कि हम जो पुराना वाला मोटर है, पुराना वाला मोटर का ये जो बेस है, पुराना वाला मोटर को बेस निकाल कर नया वाला मोटर में हम लगा लेंगे। तो चलिए दोस्तों, पुराना वाला मोटर का बेस निकाल कर हम नया वाला मोटर में लगा दिए। और इस मोटर को हम बाद में रिपेयर करेंगे कि इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम है, क्या होता है। तो नया वाला मोटर सबसे पहले फ़िलहाल हम इसमें फिट कर लेते हैं, जो कि पार्टी को अर्जेंट देना है। पार्टी अभी मेरे पास है, बोल रहे हैं कि नया मोटर ही हमको लगा कर दे दो। तो यहाँ पर जो पाइप है, पाइप को अच्छी तरह से लगा लेना है और उसके बाद में लॉक लगाते जाएंगे। ध्यान देना है कि पाइप कहीं से लीकेज ना हो। तो उसी तरह से यहाँ पर भी इस पाइप को हम लगा लेते हैं। लगाने के बाद में अच्छी तरह से खींच कर देख लेना है, उसके बाद में लॉक को लगा देना है। तो चलिए यहाँ पर बूस्टर मोटर का जो स्क्रूप है, चारों स्क्रूप को हम अच्छी तरह से कस लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मोटर को अच्छी तरह से हम कस लिए और उसके बाद में मोटर का वायर का कनेक्शन करना है और आगे जो पैनल का जो सेंसर होता है वाटर टैंक के लिए, उसका भी कनेक्शन जो लीड निकाले हैं उसका भी करना है। फ़िलहाल अभी यहाँ पर टैंक का जो पाइप है यहाँ पर हम लगा लेते हैं। लगाने के बाद में अच्छी तरह से इस लॉक को लगा लेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर मोटर फिट हो गया, उसके बाद में रह गया मोटर का कनेक्शन और पाइप का कनेक्शन। फ़िलहाल सबसे पहले ऊपर टैंक का इस बैठाकर स्क्रू को कस लेंगे और आगे का जो पैनल बॉडी है, आगे का पैनल बॉडी को हम अच्छी तरह से लगा लेंगे और उसके बाद में इसमें भी जितने सारे स्क्रूप है, सारे स्क्रूप को हम फ़िलहाल कस लेंगे। फ़िलहाल नहीं, पूरा का पूरा ये फिटिंग कर लेना है। इसमें कुछ नहीं है, जो भी प्रॉब्लम था, पानी वाला प्रॉब्लम था कि जो मोटर का पानी था लीकेज कर रहा था और टैंक भरने में ज़्यादा समय लगता था, इसमें ख़ास प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन इसके बारे में अगला वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, इसके पूरा जो पार्ट होता है, कहाँ से कैसे कनेक्शन होता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लीड को लगा लेंगे। यहाँ जो है पुराना वाला मोटर जो है इसका वायर है, यहाँ से हम कट ले कट कर लेंगे साइज़ के अनुसार और उसके बाद में इस लीड को इसमें लगा देंगे। यहाँ रेड कलर का वायर रेड में और ब्लैक कलर का वायर ब्लैक में लगाकर अच्छी तरह से टेपिंग कर लेना है। यहाँ पर चलिए इसमें सारे वायर को हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों आरओ में कुछ होता नहीं है, जो भी होता है जो पीसीबी बोर्ड होता है, पीसीबी बोर्ड ही सारा सिस्टम है, जो कि पीसीबी बोर्ड भी यदि ख़राब हो जाए तो उसके लिए अलग से एडाप्टर भी आता है, एडाप्टर भी लगा सकते हैं आरओ में। तो यहाँ पर चलिए मैंने बूस्टर मोटर को फिट कर दिया। यहाँ पर जितने सारे स्क्रूप है, बैक साइड का जो कैबिनेट है, सारे स्क्रूप को ओपन लगा लिए हैं। तो चलिए फ़िलहाल हम अपने पास चेक कर लेते हैं कि कंप्रेसर इसमें बन रहा है कि नहीं बन रहा है। देख रहे हैं यहाँ पर इंडिकेटर जल गया, लाइट जो है इसमें शो कर रहा है। तो यहाँ पर इनलेट जो आउटलेट का यहाँ पर दिया है, देख रहे हैं यहाँ पर आउटलेट यहाँ बुल्ला टाइप का यहाँ इसमें कंप्रेसर बन रहा है, यानी कि सप्लाई जो पानी का है बिल्कुल सही है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैंने घर में जहाँ पर लगा हुआ था यहाँ पर मैंने फिट कर दिया है और ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो अच्छी लगी है, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कोई भी सवाल पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। चलते हैं दोस्तों।